और अब जिस तरह से उनको बर्खास्त किया गया है तो मेरे ख्याल से ज़रूर पार्टी को इसका इनपुट होगा कि वो जो है कांग्रेस पार्टी के ज़्यादा करीब हो रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले दिनों में वो कांग्रेस पार्टी में शामिल भी हो जाए। उससे पहले अच्छा ये है कि हम ही उनको बर्खास्त कर दें।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। बसपा सुप्रीमो mayawati ने अपने सांसद danish ali को निलंबित कर दिया, ये कहते हुए कि वो पार्टी की चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो अपनी ही पार्टी का अपमान करते हुए नजर आ रहे हैं, उन नीतियों को नहीं मान रहे हैं। लेकिन क्या यही वजह है बसपा सुप्रीमो mayawati का danish ali को सस्पेंड करना, या कोई और वजह भी यहाँ पर सामने आ सकती है? आ, बीते कुछ दिनों पहले की बात करें तो danish ali के खिलाफ लोकसभा के अंदर यहाँ पर ramesh bidhuri, भारतीय जनता पार्टी के सांसद ने अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था उनके खिलाफ। उसके बाद सिर्फ mayawati का ट्वीट सामने आता है जो ये कहते हुए नजर आती हैं कि लोकसभा स्पीकर को इस पर एक्शन लेना चाहिए। और उसके बाद तमाम विपक्षी पार्टियां यहां पर danish ali से मुलाकात करने तो आती हैं, समाजवादी पार्टी की बात करें तो वो भी समर्थन देते हुए नजर आते हैं, कांग्रेस पार्टी की बात करें तो वो भी समर्थन देते हुए नजर आते हैं, लेकिन mayawati अपने ही सांसद से मुलाकात नहीं करती है। तो क्या अब जो सस्पेंड किए गया, किया गया है danish ali को, उसके बाद कोई बड़ा कदम वो उठा सकते हैं? मेरे साथ अमन सर मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या danish ali लोकसभा चुनाव से पहले ये बड़ा कदम उठा सकते हैं। सर, जिस तरीके से बसपा गठबंधन से नकारती हुई नजर आती है, लेकिन समाजवादी पार्टी की बात करें तो वो तो कहते हैं कि हम तो तैयार हैं, कोई आ, हमें आ, दोहराए नहीं है कि अगर लोकसभा के चुनाव की बात हो या कोई भी चुनाव की बात हो कि हम गठबंधन नहीं करेंगे। वहीं कांग्रेस पार्टी तो danish ali से मुलाकात करने भी जाते हैं, कांग्रेस नेता राहुल गांधी की बात करें तो क्या danish ali, अली जो हैं वो अब कदम उठाते हुए नजर आएंगे कि या सपा में शामिल हो जाएं या कांग्रेस में शामिल हो जाएं?
देखिए बिल्कुल, और danish ali को लेकर पहले भी सही कहा आपने कि mayawati की तरफ से उतना मुखर जवाब देखने को मिला नहीं जिस तरह से उनके ऊपर अभद्र टिप्पणी की गई थी संसद के अंदर। और उसके बाद से ही लगातार राहुल गांधी से जब उनकी मुलाकात हुई, बहुत सारे जो सियासी जानकार हैं वो यही कहते हुए नजर आए कि कांग्रेस पार्टी में वो शामिल हो जाएंगे। और अब जिस तरह से उनको बर्खास्त किया गया है तो मेरे ख्याल से ज़रूर पार्टी को इसका इनपुट होगा कि वो जो है कांग्रेस पार्टी के ज़्यादा करीब हो रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले दिनों में वो कांग्रेस पार्टी में शामिल भी हो जाए। उससे पहले अच्छा ये है कि हम ही उनको बर्खास्त कर। देखिए कांग्रेस पार्टी के पास भी यूपी में हम कहें तो बहुत मजबूत ज़मीन नज़र नहीं आती। उनके जो सांसद इक्का दुक्का सांसद वहाँ से आ रहे हैं, तो लगातार वो भी चाह रहे हैं कि कुछ ऐसे चेहरे उनके पास आएँ जो कम से कम 10 से 20 का आंकड़ा जो सांसद का हम कह सकते हैं यूपी से वो निकल कर उनके लिए आए, तो एक माहौल उनके पक्ष में बने। क्योंकि यूपी में कुछ ऐसा है नहीं कांग्रेस पार्टी का जो उनको बहुत ताकतवर या मजबूत करता हो। तो ऐसे में अगर danish ali की आप बात करें कि उनको पार्टी से बर्खास्त किया गया, तो मुझे लग रहा है कि उनका अगला कदम कांग्रेस में होगा। और यही नहीं, आने वाले दिनों में हो सकता है कुछ चेहरे भी कांग्रेस पार्टी में नजर आ जाएं, क्योंकि बीजे जो bsp है उसका जो मोटिव है अभी भी देखें आप तो बहुत साफ नहीं है। कभी वो एनडीए में नहीं रहना चाहते, कभी एनडीए के बहुत करीब नजर आते हैं, कभी कांग्रेस पार्टी के का जो वो कह सकते हैं महागठबंधन बना है इंडिया अलायंस, उसमें जाना चाहते हैं, बट उसके बहुत करीब नजर नहीं आते। तो कन्फ्यूजन कहीं ना कहीं mayawati ने पैदा कर रखा है और पूरी तरह से ना तो वो एक्टिव होती हैं और ना ही वो एक तरीके से इस पॉलिटिकल से अब दूर हो पाती हैं। तो ये जो उनकी उनकी कन्फ्यूजन politics है ये अपने आप में बहुत सारे सवाल खड़े कर रही है। 2019 में उनको 10 सीटें मिली, जबकि देख रहे हैं कि सपा और बसपा का गठबंधन था। 2022 का हशर आपने देखा कि उनको इक्का दुक्का ही में कल सीट मिल पाई और जो यूपी की राजनीति में। तो ये एक ऐसा माहौल है जो यूपी में बसपा क्या नजर आ रहा है। हालांकि उनकी वोट बैंक है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो वोट बैंक उनके लिए सीटें दिलाने का काम नहीं कर पा रहा है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर संकेत मिल रहे हैं कि danish ali Congress पार्टी में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि बसपा सुप्रीमो mayawati ने तो उन्हें यहाँ पर नकार नकार दिया है सीधे तौर पर। आपको क्या लगता है, क्या ऐसा कदम उठाते हुए danish ali यहाँ पर नजर आ सकते हैं? क्या यही संकेत मिल रहे हैं? क्या कुछ लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।